बोलिए कुलदीप।
हाँ मानक जी, देखिए मानक जी, मानक जी बहुत वरिष्ठ वरिष्ठ लोग आपके पैनल पे बैठे हुए हैं और मैंने सबकी बात सुनी है, तो कृपया मुझे भी समय दीजिएगा बात रखने का, बहुत गंभीर मसला है ये, इसमें मुझे बात करने का समय दीजिएगा। पहली बात तो ये कि जो अभी यहाँ ओनिका मल्होत्रा जी बैठी हैं, आपने आपका चैनल पूरा देश देखता है, उन्होंने आज देख लिया होगा कि कांग्रेस की आज की प्लानिंग और कांग्रेस का आज क्या मत था कि कांग्रेस कैसे भाजपा के साथ खड़ी होकर उसके साथ गोदी में बैठ के खेल रही है।
लो लो, वाह वाह, शर्म करो, आपको तो शर्म आनी चाहिए।
ये आज ओनिका जी की बात से भी सहमत हो गया, आप भी सहमत होंगे इस बात से और सभी सहमत होंगे।
लानत।
दूसरी बात ये, अभी यहां पर बात चल रही है कि एल्डरमैन जो भी, जिसको एल्डरमैन बोलते हैं, जो नॉमिनेट काउंसलर है, वो वोट दे सकता है नहीं दे सकता है। मेरे दो चार सवालों का जवाब दे दे हरीश जी। आज से पहले कब ऐसा हुआ एमसीडी के अंदर कि नॉमिनेटेड काउंसलर ने वोट किया हो, वो शपथ ली हो चुने हुए पार्षद से पहले? जनता के अंदर, लोकतंत्र के अंदर, बाबा साहब अंबेडकर के संविधान के अंदर चुने हुए प्रतिनिधि को ज्यादा महत्वता दी जाती है और चुना हुआ प्रतिनिधि जो होता है वो जनता चुन के आता है। लेकिन आज भारतीय जनता पार्टी ने जिस प्रकार की गुंडागर्दी इस सदन के अंदर करने का काम किया है और जिस प्रकार से ये भाजपा जानी जाती है अपनी गुंडागर्दी के लिए, भाजपा के जितने लोग हैं सबसे बड़े गुंडे अनपढ़ लोग हैं और इनको सदन में किस तरह से बात करनी है, इन्हें किस तरह का बर्ताव करना है, क्या मारपीट, क्या गुंडागर्दी इनके लोगों ने की है।
तमीज से बात करिए, तमीज, ये शब्दों की शब्दावली ठीक रखिए।
आज हरीश खुराना को यहां पर,
नहीं ये, ये मानक की शब्दों की शब्दावली को बोले ठीक रखे,
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक
यहां देखिए, फिर बीच बीच में बोलिएगा
मानक नहीं, मानक
सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड।
हरीश जी, बीच में मत बोलिएगा, मैंने
शब्दों की शब्दावली
कुलदीप मैं आप ही को मौका दूंगा, एक मिनट।
आपकी बीच में
हरीश भाई रुक जाइए, एक सेकंड रुक जाइए, रुक जाइए, एक सेकंड, ऑडियो बंद करिए, ऑडियो बंद करिए, एक मिनट। कुलदीप मैं आप ही को मौका दे रहा हूं, सबको टाइम दिया, आपको ही पूरा टाइम दूंगा, लेकिन इस पर मेरी भी आपत्ति है। देखिए ये गुंडा शब्द तो इतना मेन स्ट्रीम हो गया है ना, इतना मुख्य धारा में आ गया है कि हर एक पार्टी, हर एक नेता एक दूसरे विरोधी को गुंडा कह देता है।
ताकि
मैं गुंडा अलाउ कर दूंगा, रुकिए ना एक सेकंड, मेरी बात तो सुनिए, मैं गुंडा अलाउ कर देता हूं, ठीक है, लेकिन वो अनपढ़ वनपढ़ इस तरह के शब्द इस्तेमाल मत करिए प्लीज।
मानक जी, मानक मानक भाई, मानक भाई,
चलिए आगे चलिए,
मानक भाई है, मैं इसलिए बोल रहा हूं, नहीं होता तो मैं नहीं बोलता।
नहीं मत बोलिए ना, मत बोलिए, मत बोलिए, चलिए आगे चलिए।
अच्छा, दूसरी बात ये कि आप ये देखिए कि पहले तो उन्होंने जनता की चुनी हुई सरकार को बाईपास करके लेफ्टिनेंट गवर्नर के माध्यम से दिल्ली में दस नॉमिनेट काउंसिलर किए। आज से पहले दिल्ली में या किसी भी जगह पे ऐसा कब हुआ, हरीश खुराना मुझे बता के जाए। पहले हमेशा सरकार भेजती है नाम, उसको लेफ्टिनेंट गवर्नर गवर्नर भेजते हैं, उसको ओके करके वहां से भेजने का काम करते हैं, लेकिन यहां पर उल्टा हुआ। दूसरा, पीठासीन अधिकारी वो व्यक्ति बनता है जो सबसे सीनियर मोस्ट होता है, और सबसे सीनियर मोस्ट मुकेश गोयल जी थे जो छह बार के काउंसलर थे, लेकिन लेफ्टिनेंट गवर्नर ने उनके नाम पर सहमति नहीं जताई, उन्होंने किसी और नाम को भेजा। यह भी संविधान का उल्लंघन था। दूसरी बात, लगातार संविधान का उल्लंघन किया जा रहा है, डीएमसी एक्ट का उल्लंघन किया जा रहा है। इन्होंने पहले चुनाव टाल दिए, हमने कहा कोई बात नहीं, इन्होंने उसके बाद फिर क्या किया, इन्होंने फिर डिलिमिटेशन किया, वो भी इन्होंने अजमा लिया, उससे डिलिमिटेशन हो गया। फिर उसके बाद अब ये पीठासीन अधिकारी की अवैध नियुक्ति, असंवैधानिक रूप से नॉमिनेट काउंसलर को लेकर आना, आम आदमी पार्टी को दिल्ली की जनता ने मौका दिया है, मैंडेट दिया है, और भारतीय जनता पार्टी दो करोड़ लोगों का दिल्ली
तो गुंडागर्दी थोड़ी ना करेंगे सर आप।
ओके कुलदीप, कुलदीप,
का अपमान करने का काम कर रही है। ये चाहते हैं कि पीछे के दरवाजे से मेयर बना लेंगे,
okay Kuldeep Kumar,
मानक।
दिल्ली की जनता इनका बर्दाश्त नहीं करेगी। मानक जी,
मानक मानक जवाब दूँगा प्लीज़ जवाब देने
ओके कुलदीप कुलदीप एक, एक सेकंड कुलदीप ओनली कुलदीप। हरीश मैं मौका दे रहा हूं, रुकिए ना एक, एक एक करके मैं मौका दे रहा हूं आपको, आप बोलिएगा। Kuldeep Kumar, आपको क्या डर है? अगर पहले नॉमिनेटेड मेंबर्स की शपथ हो जाती तो आपको क्या डर है, क्या हो जाता है ऐसा, कौन सा पहाड़ टूट जाता? भाई सबकी शपथ तो होनी है ना।
बिल्कुल अच्छा सवाल है मानक भाई। मानक भाई आप ये बताइए, कोई भी आज ये चुनाव मेयर का होगा, नियम से तो होगा ना, कायदे से तो होगा ना, देश का संविधान से देश चलता है ना, एक्ट से देश चलता है ना, या हम डर गए, हम डर रहे हैं, ये कुछ भी करते रहे, संविधान की धज्जियाँ उड़ाते रहे, हम डरते रहे। मतलब एक प्ले आम आदमी पार्टी हो, सॉरी भारत और पाकिस्तान का मैच हो रहा है और पाकिस्तान के ग्यारह प्लेयर आउट हो गए, वो बोलते हैं हम ग्यारह और खिलाएँगे, तुम डर गए क्या? इंडिया वाले कहेंगे हाथ खिलाओ, फिर ग्यारह आउट हो जाएँगे, वो कहेंगे हम ग्यारह और लाएँगे।
अच्छा, मतलब लड़ाई इस बात की है कि नॉमिनेटेड मेंबर्स के नाम कौन देगा, मतलब एलजी साहब चुनेंगे या फिर आम आदमी पार्टी की सरकार चुनेगी, ये झगड़ा ये है ना।
अभी तो भाजपा वाले ये भी कहेंगे, अभी तो भाजपा अभी तो भाजपा वाले, अभी तो
मानक मुझे जवाब देने दो प्लीज़।
देखिए मानक भाई, अभी तो भाजपा वाले ये भी कहेंगे जो भाजपा काउंसलर हार गए वो भी वोट करेंगे, प्रधानमंत्री जी भी
मानक सर कोर्ट क्यों नहीं चले जाते सर ये? मानक सर कोर्ट में जाए ना।
मानक
वोट करेंगे, गृह मंत्री जी भी वोट करेंगे। अरे भाई नियम से तो चलोगे ना, नियम कानून से चलोगे ना, देश तो बाबा साहब संविधान चलेगा ना, या अराजकता
मानक मानक मैं जवाब देने दूँ?
मानक सर।
फैलाओगे पूरे देश के अंदर, गुंडागर्दी
मानक
ओके Kuldeep Kumar,
के दम पे
बहुत टाइम दे दिया मीडिया को आपने
आपको डर है।
सरकार चलाओगे।
वो।
Kuldeep Kumar एक सेकंड, एक सवाल और, कुलदीप
ये बता देता हूं, ये कांग्रेस नहीं है
मानक बहुत टाइम दिया इनको आपने।
एक सवाल और, कुलदीप एक सेकंड, ओके दो सवाल और, एक नहीं दो, कुलदीप दो सवाल जल्दी जल्दी।
हरीश खुराना जी, ये कांग्रेस नहीं है, ये आम आदमी पार्टी है। कट्टर देशभक्त लोग हैं हम, कट्टर क्रांतिकारी लोग हैं, ईमानदार लोग हैं, गुंडागर्दी चलने नहीं देंगे तुम्हारी।
कुलदीप पहला सवाल ये, आपको डर है कि मेयर का चुनाव बीजेपी आपको हरा।